सब्सक्राइब कर दो हमारा यूट्यूब चैनल GPAdvice और दबा दो इस बेल आइकन को लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए।
हेलो और नमस्ते दोस्तों, आज सभी का हमारे आपके अपने यूट्यूब चैनल में बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, बहुत सारे बच्चे मेरे से ये पूछ रहे हैं कि सर हमारे तो Term-1 Exam हो गए सर CBSE class 10th के और 12th के, सर वो कब हो गए, मतलब कौन से महीने में हो गए और कब से स्टार्ट हो गए। तो देखो दोस्तों, इसका आंसर बहुत सिंपल है। आपके जो Term-1 Exam है वो नवंबर के महीने में होंगे और जहाँ तक चांसेस है कि नवंबर के एंडिंग से होगी, मतलब नवंबर 20 से या फिर 21 या 22 से। नवंबर के एंडिंग से इसलिए क्योंकि स्टार्टिंग का मंथ तो दिवाली ब्रेक में जाएगा, उसके बाद में एनडीए के एग्ज़ाम है, काफ़ी सारे बच्चे एनडीए की भी तैयारी करते हैं, उसके बाद में इधर आईसीएसई के भी एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएगी और साथ में उसी वीक के अंदर एक फेस्टिवल भी, इंपॉर्टेंट फेस्टिवल है साउथ का, वो भी आने वाला है। तो इन सबको मतलब काफ़ी सारे रीज़न है कि स्टार्टिंग में एग्ज़ाम नहीं करवा सकते, इसलिए सीबीएसई नवंबर की एंडिंग से एग्ज़ाम स्टार्ट करेगा Term-1 और दिसंबर की लगभग मिड तक चलेगी, मतलब गैप भी आपको मिलेगी, हॉलीडेज़ भी मिलेगी, जिससे आप प्रॉपरली तैयारी कर सको। तो इस तरीके से आपके Term-1 Exam हो गए। और ये बात सीबीएसई ने जो सर्कुलर नंबर 51 सीबीएसई ने जारी किया उसमें बात लिखी हुई है, मतलब सीबीएसई ने उसमें बता रखा है कि Term-1 Exam नवंबर और दिसंबर के महीने में होंगे। तो नवंबर और दिसंबर के महीने में तभी हो पाएगी जब नवंबर की एंडिंग से एग्ज़ाम स्टार्ट होंगे और दिसंबर की स्टार्टिंग तक चलेगी, तभी नवंबर और दिसंबर के महीने में एग्ज़ाम होंगे। बाकी गाइज अभी तक तो यही सोर्सेज जो इन्फॉर्मेशन आ रही है सोर्स के हेल्प से वो यही आ रही है। पहले लग रहा था कि 15 नवंबर से एग्ज़ाम स्टार्ट हो गए Term-1 के, लेकिन अब सीबीएसई जैसे जैसे टाइम आगे आ रहा है वैसे वैसे सीबीएसई थोड़ा अपनी चुप्पी वगैरह तोड़ रही है। सीबीएसई के कुछ ऑफिसर कुछ स्टेटमेंट पास कर रहे हैं, उससे अंदाजे बदले जा रहे हैं। तो अभी के जो रिपोर्ट है उसके अकॉर्डिंग कहा जा सकता है कि Term-1 Exam आपके नवंबर के एंडिंग से स्टार्ट हो गए और दिसंबर के फर्स्ट वीक या सेकंड वीक तक चलेगी, डिपेंड करता है कितने हॉलीडेज आपको मिलते हैं। बाकी गाइज अगर कोई दूसरा अपडेट या जानकारी मिलेगी तो मैं वो वीडियो बना के बता दूंगा। तो अपने फिर मिलेगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप सही घर पे रहो, सेफ रहो।